तो in HCP atoms are placed as follow. देखो ध्यान से यहां पर, तो अपन बनाएंगे ओपन स्ट्रक्चर पहले, फिर बनाएंगे स्पेस फील्ड। सो देखो ओपन स्ट्रक्चर में क्या है, एज नेम सजेस्ट एक हेक्सागन होगा, एक्चुअली दो हेक्सागन होंगे, ठीक है। सो ये हेक्सागन है, यहां पर ऊपर भी एक हेक्सागन होगा, ठीक है। फिर इन दोनों को अपन कनेक्ट कर देंगे, ऊपर भी एटम नीचे भी एटम, और इस तरीके से देखो समझाता हूं ये क्या बनाया मैं, चिंता मत करो। ये हेक्सागन, ये हेक्सागन कनेक्टेड है, ठीक है। और जो भी कॉर्नर बन रहा है उन सारे कॉर्नर पे देखो मैंने एटम रखे, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह। फिर इन छह के बीच में जो स्पेस है उसके सेंटर पे भी एटम रखा है मैंने यहां पर, और यहां भी रखा है, और तीन एटम और रखे हैं इन दो लेयर के बीच में। अपन बोल सकते हैं ये सात एटम एक प्लेन में, ये सात एटम एक प्लेन में, और ये तीन एटम एक प्लेन में, या इनको लेयर बोल सकते हैं। तो लेयर वाइज स्ट्रक्चर है ये, समझ में आ रहा है? मतलब ये है लेयर वन, ये लेयर टू और ये लेयर थ्री। तो ये जो है ये अपना हेक्सागोनल क्लोज पैक स्ट्रक्चर है, ये Unit Cell नहीं है। वो देखेंगे Unit Cell क्या होगा, समझ में आ रहा है? बट दिस इज हाउ, इतना सिंपल है, तो ये मैंने बता दिया। This is called hexagonal closed pack structure. सात एटम नीचे, सात एटम ऊपर, और वो रखा कैसे है समझ में आ रहा है? हेक्सागोन के बीच में भी एक एटम रखा हुआ है इस तरीके से, और तीन एटम बीच में है जो लेयर टू है। अब कई बच्चों को एक डाउट आता है, सर ये हेक्सागोन कैसे हो गया? आपने देखा था हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम, देखो कैसे बगल में बनाता हूं, ये देखो, ये जो रेड वाला देखो पार्ट दिख रहा है, ये दिखाएगा तुम्हें हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम। जाके देखो मैंने बताया था ये था हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम। फिर बोलो अपन वो तुम बोलोगे सर तो फिर इस पूरे को स्टडी क्यों कर रहे हैं? उसका रीजन ये है कि ये तीन एटम बीच में आ रहे हैं, और वो बीच में क्यों आ रहे हैं? क्योंकि अपन पढ़ रहे हैं closed packed structure, that's it. क्योंकि अपन क्लोज्ड पैक्ड स्ट्रक्चर बन रहे हैं, इस पूरे से बनेगा अपना Unit Cell, इसलिए इस पूरे को स्टडी करा रहा हूं, दैट्स इट। है ये इस तरीके से ही दिख रहा है, ये रेड वाला पार्ट है, ये हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम ही। और समझ में आ रहा है हेक्सागोनल क्रिस्टल सिस्टम को एक्चुअली मतलब हेक्सागोनल नाम देने का बेटर रीजन और क्यों है? उससे अल्टीमेटली क्या बन रहा है, देखो हेक्सागोनल स्ट्रक्चर बन रहा है। This clear? तो तुम्हें बस इतना याद रखना है, this is our structure of hexagonal closed pack. अगर ये तुम्हें स्ट्रक्चर मैंने दे दिया, अब तुम्हारा काम है इसके अंदर अपना काम मैं बताऊंगा, अपना काम है Unit Cell निकालना। बट पहले मैं इस स्ट्रक्चर को थोड़ा और अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूं, क्योंकि आगे अपन को इसको बाद में वापस स्टडी करना है।
तो अपन थोड़ा सा मैं इसको और अच्छे से एक्सप्लेन कर देता हूं ये है कैसा। तो स्पेस फील्ड स्ट्रक्चर कैसे होगा देखो, ये हो गए अपने सात एटम, ये लेयर वन बना दी मैंने, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये एक दो तीन चार पाँच छः और इनके बीच में ये एटम रखा हुआ है, ये एकदम फिट होगा ये अगर सारे सेम साइज के हैं तो, ठीक है। इसको मैंने अब ये अपना लेयर ए या लेयर वन, अच्छा ये फिर ये तीन रेड वाले एटम हो गए, ठीक है। और फिर वापस इसको बोला लेयर टू, इसको बोलते रहो एटम नंबर वन, इसको एटम नंबर टू, इसको एटम नंबर थ्री। आगे समझ में आएगा क्यों। फिर लेयर थ्री अपनी सेम हो जाएगी वन की तरह, वो ये है। समझ में आ रहा है ये कैसा है? ये देखो ये लेयर वन है, ये लेयर टू, ये लेयर थ्री। लेयर वन के एटम इस तरीके से हैं, लेयर टू के एटम ये तीन है, और ये लेयर थ्री के एटम भी सिमिलर हैं वन की तरह। समझ में आ रहा है? अब एक्चुअली ये तीन एटम जो रेड वाले हैं वो कहाँ रखे हुए हैं वो देखो यहां ध्यान से, समझ में आएगा। This is the position number one. एक दो तीन, ये जो तीन एटम हैं इनके बीच में जो कैविटी है, अपन बोल सकते हैं जो क्रेटर है, ठीक है, उस पर अपन एटम रखेंगे एटम नंबर वन। समझ में आ रहा है? एक दो तीन के बीच में जो क्रेटर बन रहा है, जो कैविटी बन रही है, उस पर रखेंगे एटम नंबर वन। फिर एक दो तीन, इन तीनों के बीच में जो कैविटी है, जो क्रेटर बन रहा है, मतलब ये है, क्रेटर मैं इसलिए बोल रहा हूं, इनको डिस्पर्स नहीं करना है, समझ में, डिस्प्लेस नहीं करना है। इन तीनों, ये तीन के तीन एटम ऐसे ही रहेंगे, इन तीनों के ऊपर अपन एटम नंबर टू रख देंगे। समझ में आ रहा है? इनको हटाएंगे नहीं, इनको डिस्टर्ब नहीं करेंगे। समझ में आ रहा है? ठीक है। फिर ये एटम नंबर तीन कहां होगा? एक दो तीन यहां पर, मतलब ये हो गया अपना पोजीशन नंबर टू और ये हो गया अपना पोजीशन नंबर थ्री। वापस एटम नंबर वन कहां रखा हुआ है रेड वाला? इन तीन एटम के बीच में। बट बीच का मतलब ये नहीं कि इनको हटा के बीच में रखो, समझ में आ रहा है? ये जो क्रेटर बनेगा, तुम तीन एटम रखोगे उनके बीच में क्रेटर बनेगा, उस क्रेटर पर रखा हुआ है, समझ में आ रहा है? ये फिर इन तीनों के बीच में क्रेटर बनेगा, उस पर रखा हुआ है एटम नंबर टू, इन तीनों पर जो क्रेटर, क्रेटर बनेगा उस पर रखा है एटम नंबर थ्री, और इसके इनके ऊपर एग्जैक्टली सेम तरीके से लेयर नंबर थ्री रखी हुई है। अब तुम्हें समझ में आएगा किस तरीके से रखा हुआ है। अगर मैं इसको साइड से बता दूं तो फिर और क्लियर हो जाएगा। तो देखो अपन इसको साइड से देखते हैं, साइड से कैसा दिखेगा, ये मैंने पूरा खोल के बता दिया किस तरीके से। अब मैं साइड से बताता हूं। तो देखो साइड व्यू, साइड व्यू अगर साइड से देखेंगे ना तो देखो पीछे वाले आइटम दिख नहीं पाएंगे ये दोनों, अगर इसको अपन साइड से देखेंगे। ये थ्री डी में बताया, ये पूरा खोल के बता दिया, अब साइड से देखते हैं, ठीक है। और ये इस तरीके से होगा, साइड से ऐसा दिखेगा ये। तो देखो ये तो हो गए अपने पास सामने वाले दो, ठीक है। ये एटम ये रहा, ये एटम ये रहा, ये एटम फेस सेंटर वाला ये है, ठीक है। पीछे वाले दो दिखेंगे नहीं, और ये तीन जो हैं वो ये हैं। देखो एक दो तीन, समझ में आ रहा है? तो ये है, अब समझ में आ जाता है सबको इतने तरीके से अगर देखोगे तो। ये थ्री डी में बताने का ट्राई किया, फिर इसको पूरा खोल के बता दिया है किस तरीके से, और आप साइड से देख रहे हैं तो समझ में आ गया होगा किस तरीके से हेक्सागोनल क्लोज पैक स्ट्रक्चर बनता है। बट ये इसका Unit Cell नहीं है, इसका सिंपलेस्ट रिपीटेटिव क्या होगा वो अपन देखेंगे, ठीक है। तो this is the space filled structure of hexagonal closed packing. Closed pack क्यों बोलते हैं वो थोड़ा बाद में देखेंगे एक साथ, जब क्लोज्ड पैक पढ़ेंगे इसके बाद ही आएगा। बट पहले अभी अपन क्या निकालेंगे, टोटल कंट्रीब्यूशन, समझ में आ रहा, of atoms per unit cell. अब अपन निकालेंगे the number of atoms in HCP unit cell या टोटल एट, या टोटल कंट्रीब्यूशन, ठीक है। सो देखो, so the contribution by atoms at the corner of HCP lattice निकालना, तो पहले अपन लैटिस बना लेते हैं इस तरीके से। देखो ये अभी बनाया था अपन ने, इस तरीके से था। अपन को इस कॉर्नर वाले एटम का क्या निकालना है, कंट्रीब्यूशन। तो देखो बेस्ट तरीका तो है पहले सोचो, खुद से इमेजिन करो, डायग्राम स्ट्रक्चर बना के देखो और सोचो कि ये एट, ये कॉर्नर वाला एटम कितने Unit Cell में शेयर्ड होगा, फिर अपने आप समझ में आ जाएगा। बट मैं सीधे बताऊंगा क्योंकि क्लास नहीं है, ठीक है, यहाँ वेट नहीं कर सकता तुम्हारे लिए। बट बेस्ट होगा तुम लोग ट्राई करो और सोचो इसका, इस एटम का कंट्रीब्यूशन पर Unit Cell कितना होना चाहिए, ठीक है। मैं बताता हूं सीधे। तो कैसे निकालेंगे, ये निकालते हैं ये एटम कितने Unit Cell में शेयर होगा। तो देखो इसमें तो आएगा ही, इतना तो दिख गया होगा, बगल में एक और Unit Cell आएगा उसमें भी आएगा, यहां आएगा उसमें भी आएगा। देखो बना के देखते हैं अपन, फिर समझ में आएगा। वन सिक्स टोटल कंट्रीब्यूशन आएगा, निकाल के देखते हैं। देखो ये जो है, देखो यहां ध्यान से, ये जो एटम है ये है, ये छह Unit Cell में शेयर होगा। कैसे, इसमें तो है ही, इसमें भी होगा, ये जो यहां साइड में आएगा, एक Unit Cell यहां आएगा और तीन ऊपर आएंगे। दिख रहा है कितने में शेयर होगा, छह। तो इसका कितना कंट्रीब्यूशन आएगा, वन सिक्स्थ। ठीक है, सोचो, बट मैंने बता दिया, ये अगर बता दो तो फिर तो दिख ही रहा होगा। अगर छह में शेयर हो रहा है तो पर Unit Cell कितने आएंगे, वन बाई सिक्स। तो बोल सकते हैं atom shared with six unit cell, one by six contribution आ गया। The contribution by atom at the face centre निकालते हैं अब, वो तो बहुत ही आसान है। अगर ये समझ में आ गया तो फेस सेंटर तो ऐसे ही निकाल लोगे कि फेस सेंटर वाला एटम इसमें तो दिख ही रहा है, अगर इस वाले को बात करेंगे तो ऊपर वाले में भी आएगा। इसका निकालते हैं अपन, कितना आएगा, हाफ। कैसे आएगा देखो, ये था एक और ये है दो Unit Cell, खत्म। Atom shared with two unit cell. ये इस Unit Cell में भी होगा, इसमें भी होगा, तो पर Unit Cell कितना आएगा? वन बाई टू। इतना आसान है, बस स्ट्रक्चर अगर समझ में आ गया ना तो सब समझ में आएगा। और इसलिए मैंने डिटेल से बताया था कि स्ट्रक्चर क्या होता है। समझ में आ रहा है? सो कॉर्नर वाले का वन सिक्स, फेस सेंटर वाले का हाफ। अब बताओ ये जो रेड वाले रखे हैं कितना आएगा इसका contribution? फुल। देखो एकदम बीचों बीच है भाई, फुल contribution आएगा, साफ साफ दिख रहा है, ठीक है, किसी और से शेयर नहीं होगा। तो अपन बोल सकते हैं the contribution by atom inside the unit cell कितना आना है भाई, नाम में बोल ही दिया मैंने इनसाइड the Unit Cell, अगर Unit Cell के अंदर है तो कितना आएगा? फुल। तो तीन तरीके के एटम है, जो एक कॉर्नर पर रखें, फेस सेंटर पर रखें और बीच में, इसको बॉडी सेंटर नहीं बोलेंगे, जो Unit Cell के बीच में रखे हुए हैं। समझ में आ रहा है? मतलब अंदर रखे हुए हैं, बीच में भी नहीं, अंदर बोलना चाहिए, अंदर रखे हुए, ठीक है। तो टोटल contribution of atoms निकालेंगे, कैसे निकालेंगे भाई? देखो जैसे निकाला था अपन ने, by atoms in HCP unit cell कितना आएगा? बारह। एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ये कॉर्नर वाले एटम है कितने? बारह। और हर एक का कितना contribution आ रहा है? वन बाई सिक्स, तो बारह into one by six plus face centre वाले कितने हैं? दो, कितना contribution है? हाफ, आधे आधे आ रहे हैं तो दोनों मिला के एक हो जाएगा। प्लस जो इनसाइड Unit Cell हैं कितने हैं? तीन, फुल contribution, टोटल कितना आ गया? सिक्स। ये आसान था, ठीक है, सिर्फ एक ही चीज रहेगी, क्लोज्ड पैक क्या होता है, जो अपन अगला वही है, क्लोज्ड पैक स्ट्रक्चर क्या होता है। यहां तक सब लोगों को यह पता पड़ गया होगा क्यूबिक और हेक्सागोनल के अंदर हर तरीके के एटम का contribution पर Unit Cell कितना होता है, जो अपन को सीखना था यहां पर। समझ में आ रहा है? और अपन ने डिटेल में थोड़ा देख भी लिया structure of simple, body centre, face centre, hexagonal closed packing, इनका स्पेशल अरेंजमेंट है कैसा, एटम एक्चुअली किस तरीके से अरेंज है, वो भी समझ लिया अपन ने। तो अपना थोड़ा सा इमेजिनेशन बेटर हो गया होगा कि Unit Cell किस तरीके से दिखते हैं, एटम किस तरीके से अरेंज होते हैं। Is this clear? अब अपन आगे बढ़ते हैं और क्लोज्ड पैकिंग ही देखते हैं कि क्लोज्ड पैकिंग है क्या, जो मैंने अभी बोला, नाम में लिखा है वैसे क्लोज्ड पैकिंग, एकदम पास में, जितने पास में एटम हो सकते हैं, फिर समझ में आएगा ये हेक्सागोनल ऐसा क्यों बनाया था। तो अब अपन चालू करेंगे क्लोज्ड पैकिंग।